हाय दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है Siddharth Bhimani. दोस्तों स्पेसिफिकली ये वीडियो आज मैं इसके लिए बना रहा हूँ, यही बताने के लिए कि amex का जो गोल्ड चार्ज कार्ड है ये एक अच्छा कार्ड नहीं है। मैं रेकमेंड नहीं करूँगा ये कार्ड किसी के लिए। आप मुझे पूछेंगे कि सर आपके खुद के पास ये कार्ड है, तो स्पेसिफिकली ये वीडियो मैं इसी के लिए बना रहा हूँ कि मैं बता पाऊँ कि मैंने ये कार्ड किसके लिए लिया था, क्या स्पेसिफिक रीजंस थे जिसके लिए मैंने लिया था। बट अगर आपके ये रीज़न ना हो तो फिर आपको ये कार्ड चूज़ नहीं करना चाहिए और उसके बदले जो उसका MRCC card है वो बहुत बेटर है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों ये है मेरा amex का गोल्ड चार्ज कार्ड। आप देख सकते हैं ये मेरा amex का गोल्ड चार्ज कार्ड है। एकदम ही ब्यूटीफुल कार्ड है, दिखने में एकदम ज़बरदस्त है। तो दोस्तों स्पेसिफिकली मैंने ये कार्ड क्यों लिया, पहली बात तो मुझे ये बात बताने में कोई शर्म नहीं आती है कि मुझे जो भी कार्ड्स मिले हैं ना उसके क्रेडिट लिमिट्स बहुत लो है। मेरा जो खाली amex का जो प्लेट ट्रेवल कार्ड है उसकी 2.5 लाख लिमिट है, बाकी सारी जो क्रेडिट लिमिट्स है वो करीब करीब लाख रुपए की, 1.5 लाख मैक्सिमम रिगालिया की है वो 1,80,000 है। अब क्या हो गया दोस्तों, लास्ट ऑलमोस्ट 6-8 महीने में मेरे 2-3 ऐसे बड़े बड़े ट्रांजैक्शंस थे जो मुझे करने थे क्रेडिट कार्ड से, बट सिंस मेरी क्रेडिट लिमिट बहुत कम थी इसके लिए मैं वो कर नहीं पाया। दो चीज़ था, एक तो मेरा मैंने एक हाई वैल्यू परचेस किया था, वो मुझे क्रेडिट कार्ड से करना था बट मैं कर नहीं पाया। अब दूसरा क्या है दोस्तों, फिर क्रेडिट कार्ड से वो पेमेंट, हाई पेमेंट करने के लिए मुझे पहले उसमें पैसा डालो, फिर वो पैसा क्रेडिट होगा और उसके बाद फिर वो पैसा क्रेडिट होने के बाद फिर मुझे वो मिलेगा, फिर वो आगे एडजस्ट होगा। मतलब जब आपकी क्रेडिट लिमिट कम रहती है ना तो आप उससे ज़्यादा का परचेस आइडियली नहीं कर सकते हैं। फिर कुछ कुछ कार्ड्स में ऑप्शन रहते हैं जिसमें आप पेमेंट पहले कर दो तो उतनी क्रेडिट मिल जाती है आपको। तो दोस्तों ये सारी चीज़ मैंने बहुत बार नोटिस की है लास्ट बहुत सारे सालों में, और फिर मुझे बैंक से RTGS करना पड़ता था और मुझे जो क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट्स हैं वो मेरे चले जाते। तो वो स्पेसिफिक रीज़न के लिए मैंने ये गोल्ड चार्ज कार्ड लिया। चार्ज कार्ड में स्पेसिफिकली कोई लिमिट होती नहीं है स्पेंडिंग की, बट इसका मतलब मैं हमेशा बोलता हूँ और वेबसाइट पे भी लिखा रहता है कि आप कितने भी वैल्यू का परचेज नहीं कर सकते, बट अगर आपकी 5 लाख 7 लाख ऐसी कोई परचेसिंग है तो आप पहले amex को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वो अप्रूव करेंगे और उसके बाद फिर आप 100% इसमें से आप वो स्पेंड कर पाएंगे। तो ये पहला रीज़न था मैंने ये कार्ड रखा है मेरे पास, क्योंकि जब कोई हाई वैल्यू परचेसिंग करनी रहती है तो मैं काइंड ऑफ बिना कार्ड का हो जाता हूँ। दूसरा दोस्तों, मैंने लास्ट ऑलमोस्ट 3-4 साल से कोई ट्रैवल नहीं किया, क्योंकि पहले तो मेरी बेटी बहुत छोटी थी, 2 साल की थी, तभी हम लोग अवॉइड करते थे फ़्लाइट ट्रैवल वगैरह, और उसके बाद लास्ट ऑलमोस्ट 1.5 साल से कोविड पेंडेमिक चल रहा है, इसके वजह से नहीं किया था। बट मैंने सोचा था कि अभी सिचुएशन सुधरेगी तो एटलीस्ट इंडिया में मैं गोवा है, ऐसे 3-4 जगह है, उधर मैं 3-3 4-4 5-5 दिन के लिए मैं ट्रैवल करूँगा। अब ये कार्ड जो है अमेरिकन एक्सप्रेस का गोल्ड चार्ज कार्ड और प्लेट चार्ज कार्ड, इसमें स्पेसिफिकली ऐसी ऑफ़र है कि अगर आप इसके थ्रू इनकी सिलेक्ट होटल्स में बुकिंग करते हैं 2 नाइट्स एंड अबव, तो आपको $100 का क्रेडिट मिलता है। तो $100 करीब करीब 7,000 रुपया हो जाता है, जो अच्छा खासा है। तो मैंने सोचा था कि गोवा जाऊंगा तो इसकी जो टाई अप्स है अलीला दीवा और ताज एग्जॉटिका, फिर इनके बहुत सारे मतलब 7-8 इंडिया में टाई अप्स है जिसके थ्रू मैं वो $100 का बेनिफिट ले सकता हूँ। तो वो मुझे ट्राई करना था, क्योंकि फर्स्ट ईयर फीस खाली 1,000 रुपया है। ये दो स्पेसिफिक रीज़न के लिए मैंने ये कार्ड लिया है, और अगर आप भी ये दो स्पेसिफिक रीज़न के लिए कार्ड लेना चाहते हैं ये, तो ही आप ये कार्ड लीजिएगा। अब इसके डिसएडवांटेजेस क्या है? इसके डिसएडवांटेजेस थोड़े बहुत ज़्यादा है एक्चुअली। पहली बात तो इसमें दोस्तों कोई भी एनुअल फीस वेवर नहीं है। ओके, अभी इसकी जो फीस है वो 4,000 रुपया है, पहले साल की 1,000 है, बट नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स 4,000 रुपया फीस है दोस्तों, प्लस जीएसटी, तो करीब करीब 4,800 के आसपास वो हो जाती है। दोस्तों साल का 4,800 अगर आप दे रहे हैं तो मैं एटलीस्ट रेकमेंड करूंगा या एटलीस्ट चाहूँगा कि एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस तो इसमें देना चाहिए इन्होंने, भले आप क्वार्टर का एक दीजिए या ना दीजिए, क्योंकि जो गोल्ड चार्ज कार्ड ले रहा है बंदा और जिसमें आप होटल्स को आप $100 दे रहे हैं बट आप उसमें एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस नहीं दे रहे, तो कहीं ना कहीं ये इनकम्प्लीट कार्ड हो गया ना। अब आप एक साइड पे बोल रहे हैं कि भाई इसमें दो नाइट बुकिंग करिए होटल की और आपको $100 मिल जाएगा, एक साइड पे आप बोल रहे हैं कि इसमें एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस नहीं है, तो वो एक सबसे बड़ी कमी है, एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस इसमें नहीं है। दूसरा दोस्तों, गोल्ड चार्ज कार्ड को मैं थोड़ा एक अच्छे लेवल पे समझता हूँ और उसकी फ़ीस भी एक अच्छी खासी है, तो कुछ तो टाइअप्स होने चाहिए थे, कुछ तो मेंबरशिप्स होने चाहिए थी। या तो आप एयर विस्तारा के साथ मेंबरशिप दे दीजिए, या तो आप जोमेटो या इजी डाइनर या आप एयरलाइंस के साथ दे दीजिए, या आप कोई होटल मैरियट हो गया या ताज हो गया, इनके साथ कुछ ना कुछ तो टाई अप दे दीजिए, ताकि वो तो एक बेसिक है। मतलब अभी एक आप SBI elite card भी लेंगे ना, जिसकी फ़ीस 5,000 रुपया है, उसके भी 5-6 अलग अलग टाइप के टाई अप्स होते हैं। मैरियट की बॉनवॉय भी नहीं तो मैरियट की ये रहती है, साल की मेंबरशिप फ्री मिलती है। तो ये सब सेकंड पॉइंट है कि कोई भी टाई अप्स नहीं है ये कार्ड में, मतलब ये कार्ड अपने आप में एक्चुअली कुछ काम का ही नहीं है। तीसरा दोस्तों, एनुअल फीस वेवर इसमें नहीं है। दोस्तों इसका जो काउंटर पार्ट, मतलब इसका जो सेम कार्ड इन्होंने निकाला हुआ है, जो क्रेडिट कार्ड है, जो amex का MRCC card है, इसमें आप दोस्तों 1.5 लाख स्पेंड करेंगे तो 100% फीस वेवर मिल जाती है, 90,000 स्पेंड करेंगे तो 50% फीस वेवर मिल जाती है। तो ये कार्ड में फीस वेवर भी नहीं है। और दोस्तों अगर आपको क्रेडिट लिमिट का इशू नहीं है, मैं बहुत सारे लोगों को देख रहा हूँ जिसकी 5 लाख 10 लाख तक क्रेडिट लिमिट्स है, क्रेडिट लिमिट का इशू नहीं है तो ये कार्ड लेके कोई भी फ़ायदा नहीं है। इससे अच्छा तो आप MRCC ले लीजिए, बहुत अच्छा कार्ड है। और सिंस ये क्रेडिट कार्ड नहीं है, ये चार्ज कार्ड है, तो कभी भी आप EMI में इसको कन्वर्ट नहीं करेंगे। तो इन शॉर्ट आपको हमेशा फुल पेमेंट करके ही आपको ये कार्ड लेना पड़ेगा और आप इसका बैलेंस कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर पाएंगे। तो ये सारे पॉइंट्स मुझे लगे कि एक गोल्ड चार्ज कार्ड जब आप डाल रहे हो, जो एक टॉप लेवल का कार्ड है, तो इसमें ये सारे पॉइंट्स तो आपने डालने ही चाहिए। मैं मानता हूँ कि amex को भी पता है कि ये कार्ड कुछ भी काम का नहीं, खाली चार्ज कार्ड के नाम पे ये रखा हुआ है इन्होंने, और इसके लिए ही इन्होंने MRCC card निकाला हुआ है amex ने। और मेरी मानोगे तो MRCC card amex का ज़बरदस्त कार्ड है, मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा वैल्यूज़ दे रहा है वो। 1,500 की स्पेंडिंग करो 4 बार तो आपको 1000 पॉइंट मिलता है, 20,000 की स्पेंडिंग करो मंथ में तो आपको 1000 पॉइंट और मिलता है, EMIs मिलता है आपको, मतलब बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। इसके जो Referral link, अगर आप MRCC referral link से लेते हैं, मेरी Referral link डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, बट अगर आप MRCC referral link से लेते हैं तो पहला साल फ्री है और नेक्स्ट सारे एनुअल फीस जो है वो 1,500 है, 4,000 के बदले। तो मेरे हिसाब से ये कार्ड मत लीजिए, MRCC card लीजिए। मैंने जो 2 पॉइंट्स बताए, अगर वो 2 पॉइंट्स आपको मेन है आपके लिए तो फिर ठीक है, आप ये कार्ड रखिए, बट अगर वो नहीं है आपके लिए मायने रखते हैं तो MRCC card लीजिए, गोल्ड चार्ज कार्ड मत लीजिए। दूसरा क्या है, मेरे पास दोस्तों ऑलरेडी Amex का प्लेट ट्रैवल कार्ड है। तो मुझे, और उसमें उन्होंने ये $100 का बेनिफिट नहीं दिया, उसमें ताज वाउचर्स दिया है, उसमें एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस भी दिया हुआ है। तो इसके लिए मैंने ये कार्ड लिया है क्योंकि मेरे पास दोनों कार्ड है। तो मैं एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस के लिए मेरे पास एक कार्ड है और फिर मेरे पास होटल बुकिंग के लिए दूसरा कार्ड है। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। स्पेसिफिक ये वीडियो सच्चाई का वीडियो था दोस्तों। ये मुझे ऐसा नहीं है कि मैं गोल्ड चार्ज कार्ड ले लिया हूँ बहुत बढ़िया है शो ऑफ कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। प्रैक्टिकली बता रहा हूँ कि कार्ड कोई काम का नहीं है, मेरे लिए काम का है क्योंकि मेरी नीड कुछ और थी। बट अगर आपकी वो नीड नहीं रहेगी तो इसके बदले MRCC card ले लीजिए। जैसे ही आप Referral link से अप्लाई करेंगे आप मुझे ईमेल करिए और जो विकास कुमार जी है उनको ईमेल करिए, और अगर आप एलिजिबल रहेंगे तो आपका तुरंत कार्ड प्रोसेस हो जाएगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Bye bye, thank you.